हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए Operation Research के very very important objective question लेके आया हूं। कुछ स्टूडेंटों की काफी डिमांड थी कि objective question Operation Research के नहीं है, जबकि मैंने Operation Research या उसे एलपीपी कह लो, वो मैंने पूरी डिफाइन कर रखी है। बस आपको सर्च करने की देर है। लगभग 40 से 45 लेक्चर वहां में मैंने दे रखी, मतलब पूरी लगभग डिफाइन कर रखी है, लेकिन objective questions नहीं थे। तो अब मैं आपके लिए objective questions लेके आया हूं। आज इस वीडियो में मैं लगभग काफी क्वेश्चन आपके लिए कराने वाला हूं। इससे जो अगली वीडियो होगी वो अपने मेंबर्स के लिए देने वाला हूं। तो मेंबर से भी मेरी रिक्वेस्ट है कि आप चिंता ना करें, नंबर बाई नंबर वीडियो आती है। हर रोज वीडियो में एक ही वहां पे नहीं दे सकता, कभी सेकंड सेम की, कभी फोर्थ सेम की, कभी सिक्स सेम की, ऐसे नंबर आता है तब वीडियो देता हूं। और हाँ, मैंने वीडियो ऑलरेडी सब डाल रखी है, आप सर्च करिए। कोई भी टॉपिक सर्च करने से पहले चैनल का नाम जरूर जोड़ दें। जैसे आपको कोई सर्च करना है objective questions तो आप लिखेंगे एमसीक्यू, फिर जिस टॉपिक की चाहते हैं वो टॉपिक सपोज करिए आप चाहते हैं इसी की, तो MCQ Operation Research multiple choice question, MCQ पहले जोड़ें, फिर MultipleChoiceQuestion, चैप्टर का नाम और चैनल का नाम जरूर लिखें, Bsc maths Aligarh. अगर मैंने वीडियो डाली है तो वो सब ऊपर आ जाएंगी, कोई भी टॉपिक आपसे नहीं छूटेगा। हाँ, अगर चैनल की मेंबरशिप आपने नहीं ली है तो वो वीडियो ओपन नहीं हो पाएंगी। कुछ बच्चों ने जो है सिल्वर लिया है, काफी बच्चों ने, लेकिन उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा, इसलिए प्लीज आप फुल कोर्स वीडियो वाला ही मेंबरशिप लें, जिससे मेरी वीडियो जो आपको सारी वीडियो ओपन हो जाए, कोई परेशानी ना हो। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, आखिर पहला क्वेश्चन लिख क्या रहा है। आप सोचिए कि मैंने ये पूरा बोर्ड भरा है पहले, अब मैं एक एक करके क्वेश्चन को समझाऊंगा तो मुझे परेशानी होती है कि नहीं। अगर डिजिटल बोर्ड होता और कंप्यूटर में सेट करके, तो आज अगर मैं 10 क्वेश्चन कराने वाला हूं तो डिजिटल बोर्ड से 40 क्वेश्चन कर देता। इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि प्लीज चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए, जिससे मैं डिजिटल बोर्ड लेके आ सकूं। ठीक है, आइए क्वेश्चन नंबर 1 देखते हैं। Operation Research is the art of winning wars without actually fighting. ये जो वर्ड लिखे हैं, दिस इज डिफाइंड बाय, ये किसने डिफाइन किया है? Art of winning wars without actually fighting. इनमें से आर्थर क्लार्क ने किया है, जगजीत सिंह या टी एल सेठी या एच एम वैगनर। आप ही बताइए कौन सा सही हो सकता है, और कमेंट में जरूर बताएं कि इसका ये आंसर सही है, लेकिन मैं बता रहा हूं आपको A is the right answer. ये याद करने हैं आपको, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 2 पर नजर मारते हैं, आखिर वो क्या कह रहा है। Operation Research is scientific approach to the problem solving for executive management, this is define. ये किसने डिफाइन किया है? अब आप कहेंगे इसके सर ऑप्शन कहां है? इसके ऑप्शन यही हैं, Arthur Clarke, Jagjit Singh, T L Sethi और एच एम वैगनर। तो इसका जो डिफाइन किया था D is the right answer. इन्हीं ऑप्शन को आप लिखेंगे, एच एम वैगनर इसके राइटर हैं, उन्होंने इसको डिफाइन किया था। क्लियर? थर्ड क्वेश्चन देखें, चलिए थर्ड क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है Operation Research is an art of giving. यहां विनिंग था, यहां गिविंग। बैड आंसर, ये आंसर लिखा हुआ है to problem where others was rose answer are giving this defined by. कौन सा इसमें से डिफाइन किया गया है, किसने डिफाइन किया है? यही ए में जो पहले क्वेश्चन में ऑप्शन थे वही ऑप्शन आपको इसमें लिखने हैं, बस करेक्ट पे आंसर लगाना है। तो बताइए कौन सा हो सकता है? दो तो मैंने बताई दिए थे, ये इसका सही है, ये इसका सही है, इन दोनों में से कौन सा सही है? टी एल सेठी। कौन सा सही है? टी एल सेठी। तो देख लो तीन क्वेश्चन के ऑप्शन सेम हैं, आंसर सबके अलग-अलग हैं। अब आप कभी भूलेंगे तो नहीं, प्लीज भूलना मत। आपको अगर Operation Research के सारे एमसीक्यू चाहिए तो एक बार सब्जेक्टिव तो पढ़ लीजिए। आपको मैं यहाँ बड़े-बड़े क्वेश्चन है मैं वो तो सॉल्व करके दिखाऊंगा नहीं, उनकी मैं एमसीक्यू नहीं लेके आऊंगा, मैं तो वही एमसीक्यू बताऊंगा जो दो मिनट में सॉल्व कर दूं और जिनकी टेबल बनेगी दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट में, feasible solution, no feasible solution, infinite solution, no solution, ये सब आपको देखने चाहिए। आइए क्वेश्चन नंबर अब हम फोर देखते हैं। An LPP of maximum how many variable can be solve by graphical method. क्या पूछ रहा था? LPP of maximum. Graphical method में दो ही होते हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। कभी भूलेंगे तो नहीं, क्लियर? तो कितने होंगे? दो। इसका मतलब B is the right answer. यहां तक आपकी क्लियर समझ में आ गया होगा तो आप इसकी इतने की स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो मैं इसे साफ कर देता हूं। ये है question number five. There if there is no feasible region in LPP then has finite solution रखेगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन रखेगा, नो सॉल्यूशन या अनबाउंडेड सॉल्यूशन। फिर समझ लीजिए कि नो फिजिबल सॉल्यूशन जब होता है तो ऐसे क्वेश्चन का नो फिजिबल सॉल्यूशन कब होता है? जब सॉल्यूशन ना हो। क्लियर? आपने क्वेश्चन करे हैं कि नहीं? तो इसका क्या आंसर है? No solution. इसका मतलब C is the right answer. आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। If the value of objective function, आपको पता है objective फंक्शन क्या होता है? जेड इक्वल जो वैल्यू दे रखी होती है वो objective फंक्शन होता है। Can be increased और decrease identity, such solution are called. यही ऑप्शन है सेम ऊपर वाले क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के जो objective questions है वो सभी objective questions आपको इसमें रखने हैं, फिर देखना है कौन सा सही है। एक बार और पढ़ लेते हैं।
If the value of objective function z can be increased or decreased, identify such that solution are called क्या होता है? कब जब आइडेंटिफाइड होती हैं और डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग हो, डिक्रीजिंग हो रही है इंक्रीजिंग हो रही है, तो वो क्या है? अनबाउंडेड सॉल्यूशन। क्या है? Unbounded solution. क्लियर? आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद question number seven, the maximum number of basic solution of a set of m simultaneously equation in known as, ये सही है या ये सही है या ये ये, तो इसकी मैं एक लाइन लिख रहा हूं, जब तक आप सोच के बताइए कौन सा सही है। चलिए, the maximum number, question number seven, the maximum number of basic solution, basic solution क्या होता है इसका फॉर्मूला नहीं पता हो तो मैं लिखे देता हूं, N C one N C M, और इसे सॉल्व करने का factorial n upon factorial m factorial n minus m. अब आप कहेंगे सर यहां एम क्या चीज है और एन क्या चीज है, वो भी लिख के बता रहा हूं। Where m is number of equation, number of equation and n is number of variable. इसका मतलब बेसिक सॉल्यूशन क्या होता है? एनसीएम। इसका मतलब C is the right answer. तो यहां तक आपको कोई परेशानी नहीं हुई होगी। चलिए क्वेश्चन नंबर हम अब एट पे नजर मारते हैं। क्वेश्चन एट आखिर क्या कहता है? A set of value of variable दे रखी है x one x two x three dot dot, satisfy the constraint and non negative है सब। Restriction of an LPP called, तो इसे हम क्या कहते हैं? फिजिबल सॉल्यूशन, इनफिजिबल सॉल्यूशन, ये सॉल्यूशन लिखा हुआ है, सॉल्यूशन, सॉल्यूशन, इनफाइनाइट सॉल्यूशन या नन। अरे मेरे बच्चों ये सब क्या होते हैं? फिजिबल सॉल्यूशन। क्या होते हैं? Feasible solution. क्लियर? तो इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर मैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करके दिखाऊंगा। छोटा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, given the following sets of equation. पहली इक्वेशन दे रखी है x one plus four x two minus x three equal to three. दूसरी इक्वेशन है five x one plus two x two और प्लस के थ्री एक्स थ्री।
equal to 4। Equations the BFS involving x1 and x2 में बीएफएस होता है बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन और पूछ रहा है किसमें, x1 x2 में। तो ये पार्ट सही है, ये पार्ट सही है, ये सही है या ये। देखिए x1 x2 में पूछ रहा है, इसका मतलब x3 की वैल्यू 0, तो यहां तो 0 आया नहीं, ये गलत, ये और ये सही हो सकते हैं या फिर नन ऑफ these. तो इसे हम सॉल्यूशन कैसे करें, चलिए इस इक्वेशन में सबसे पहले x3 की वैल्यू 0 रख देते हैं क्योंकि वो x1 और x2 पे पूछ रहा है। Put x3 equal to 0, x1 plus 4 x2 equal to 3, 5 x1 plus 2 x2 equal to 4। इसमें 2 की मल्टीप्लाई कर दो, ten x one plus four x two equal to eight, इसको माइनस कर दो, x one four x two equal to three, ये कट गया, nine x one equal to five बचा यहां, तो x one equal five upon nine. देखिए फाइव अपॉन नाइन आ रहा है, एक्स वन की वैल्यू आप यहां रख दीजिए five upon nine plus four x two equal to three, तो four x two equal to three minus five upon nine, four x two equal to नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस में से पांच गई तो बाईस बटे नाइन, और इससे ये कई बार कट गया, यहां फोर एक्स टू है और ये फाइव अपॉन नाइन इधर जाएगा माइनस के, तो नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस में से पांच गए तो बाईस, और ये कट गया दो बार और ये ग्यारह बार, एक्स टू इक्वल टू ग्यारह बटे दो गया इधर अट्ठारह। तो यहां जो आठ लिखा हुआ है ये गलत है, या तो नन ऑफ these करो और नहीं है अट्ठारह कर लीजिए। तो एक्स टू की वैल्यू ग्यारह बटे अट्ठारह, एक्स वन की वैल्यू फाइव बाई नाइन और ये जीरो, इसका मतलब A is the right answer. Clear? ये वीडियो आपको कैसी लगी? आगे क्वेश्चन छोटे छोटे तो हैं लेकिन मुझे सॉल्व भी करने होंगे क्योंकि मैं डिटेल में आपको बताना चाहता हूं, और जिनका सॉल्यूशन नहीं होता उन्हें तो मैं वैसे ही टिक बता दूंगा। वो टिक भी तब समझ में आते हैं कि जब आपने चैप्टर को डीपली रीड किया हो। ठीक है, तो आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज अपने फ्रेंडों के साथ जरूर शेयर करें और कमेंट जरूर करें। ठीक है, और हाँ, सब्सक्राइब ना किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत जरूरी है, और आपने कर रखा है तो प्लीज अपने फ्रेंडों से करा दीजिए। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं। If an LPP is with m restrictions है और n variable है, then the maximum number of basic solution क्या होंगे जबकि m छोटा है n से। तो मैंने बताया था अभी इससे पहले क्वेश्चन में एक लाइन लिखकर, इसका आंसर होता है एनसीएम। क्या होता है? एनसीएम। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 12, the graphical method is used for solving an LPP with one variable, two variable और थ्री वेरिएबल। ग्राफिकल मेथड केवल टू वेरिएबल पर डिपेंड करता है। ठीक है, दो ही लाइन खींचते हैं हम x1 और x2।
इसका मतलब B is the right answer. Question number 13 छोटा सा सॉल्यूशन है, उसमें देख के बताएंगे कि ए बेसिक सॉल्यूशन है, ए बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन है या not a basic feasible solution या नन। ये जो है नन लिखा हुआ है, ना दिखाई दे रहा हो। तो इसमें क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में कि x1, x3, x4 0 और x2 की वैल्यू 7 और x5 की वैल्यू माइनस वन इज, तो कौन सा इसमें सॉल्यूशन होगा। तो पहले x1, x3, x4 0 रखते हैं इसमें, यहां 0, यहां 0, यहां, तो यहां बचेगा x2 plus five x five equal to इस वाली इक्वेशन में, इसमें रखेंगे तो यहां x2 बच रहा है, यहां 0 रख देंगे इसकी जगह पर, 4 की जगह पे 0 और बचा five x five equal to two. इनको रखेंगे तो ये सेटिस्फाई भी कर रहे हैं। क्या फिजिबल सॉल्यूशन है या नहीं है, बेसिक फिजिबल सॉल्यूशन है या नॉट। उसके लिए वे आइडेंटिकल तो आपको दिखाई दे रहे हैं, इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं 1 5, इसका कोफिशिएंट 1, यहां 5। अगर मैं सॉल्व करता हूं 5 माइनस 5 तो क्या आ गया 0। समझ लो जब 0 आ जाए तो not a basic feasible solution होता है। लिख रहा हूं मैं और, so that the solution is not basic. इसका मतलब इसके ऑप्शन कहां है, ये इसके ऑप्शन है, तो C is the right answer, not a basic solution. समझ में आ गया, क्योंकि ये आइडेंटिकल दिख रही थी तो इसका सॉल्यूशन होगा ही नहीं। आइए क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। छोटा सा क्वेश्चन है, एलपीपी सॉल्व करके बताएंगे क्या ये बाउंडेड है या अनबाउंडेड है, इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 15 मैक्स जेड दे रखा है इसने two x one plus x two, जबकि इक्वेशन दे रखी है x one minus x two is less than and equal 10 और two x one minus x two is less than and equal 40। इनके पहले हम पॉइंट निकाल लेते हैं ओरिजिन पर। अगर इसमें एक्स टू की वैल्यू 0 रखता हूं तो एक्स वन का मान 10 हो जाएगा, और अगर एक्स वन की वैल्यू 0 रखता हूं तो एक्स टू का मान माइनस टेन, ये ए के पॉइंट हो गए। इसमें देखिए अगर एक्स टू की वैल्यू 0 रखता हूं तो एक्स वन की वैल्यू जीरो बीस, और यहां पर एक्स वन की वैल्यू 0 रखता हूं तो 40 हो जाएगा माइनस के, ये बी के पॉइंट हो गए। इन पॉइंटन पे ही हम एक लाइन बनाते हैं और वहां आपको समझाएंगे कि ये क्या कंडीशन बना रही है। दो लाइन खींचेंगे आप, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। यहां मैक्सिमम माइनस चालीस है और मिनिमम। आइए तो यहां ये 0, ये कर लीजिए 10, 20, 30, 40, यहां पर 10, 20, 30। वाई की वैल्यू बस ये नेगेटिव में ही है और एक्स की वैल्यू 10 20 यूं ही बनेंगी। इस ए के पॉइंट देखिए दस कॉमा जीरो, एक्स की वैल्यू 10 और वाई की 0, तो यहां बनेगा ये वाला पॉइंट। ये वाला पॉइंट एक्स की वैल्यू 0, वाई की वैल्यू माइनस दस, तो ये यहां बनेगा। एक लाइन यहां खींचे देते हैं, ये मान लीजिए L1, इसके लिए देखिए बीस कॉमा जीरो, एक्स की वैल्यू 20 यहां और इसकी वैल्यू जीरो कॉमा माइनस चालीस, तो तीस चालीस, दस बीस तीस चालीस यहां आएगा। यहां वैल्यू बना दी, खींच दीजिए लाइन एक। हमने क्या देखा, ये जो लाइन एक तो इस जगह पर इसको काट रही है और एक यहां इंटरसेक्शन बना रही है। जो फिजिबल सॉल्यूशन है ये आगे को बढ़ रहा है, ये अनबाउंडेड है। कैसा है, ओरिजिन से आगे को बढ़ता हुआ चला गया, तो इसे हम क्या कहेंगे, अनबाउंडेड। ये एक बहुत ही शॉर्ट तरीका है, ये ध्यान रखना। तो इसका मतलब B is the right answer. अगर ये फिजिबल सॉल्यूशन यहां बन जाता तो बाउंडेड हो जाती। और आपसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि आप सब्जेक्टिव वीडियो सब देखें, मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है Operation Research की, आप क्रम बाय क्रम देखेंगे। एलपीपी के सिर्फ दो क्वेश्चन देख लेंगे तो पूरी एलपीपी ही समझ में आ जाएगी। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो क्वेश्चन नंबर 16 देखते हैं। For an LPP minimum Z ये दे रखा है, सच दैट ये इक्वेशन है and x one x two x three positive, the feasible solution x one equal one, x two equal zero, x three equal one is basic solution होगा, नॉट ए बेसिक सॉल्यूशन होगा, या फाइनाइट सॉल्यूशन होगा, या नन ऑफ दीज। अभी किया था, दोबारा कर रहा हूं इसको। एक्स टू इक्वल अगर यहां जीरो रख देते हैं तो x one plus x three equal to two, यहां रख देते हैं तो x one plus x three equal to two, दोनों इक्वेशन आइडेंटिकल हैं, सेम है, आगे बढ़ने की अब जरूरत नहीं है। जब दोनों इक्वेशन सेम निकल आई तो नॉट ए बेसिक सॉल्यूशन होता है, क्योंकि इनका इनडिटर्मिनेंट अगर निकालता हूं वन वन, इसका भी वन वन, तो ये कितना आता है वन माइनस वन अर्थात जीरो। और जीरो जब ही आता है कि जब इक्वेशन कैसी होती है, आइडेंटिकल। आइडेंटिकल का मतलब सेम। तो क्लियर हो गया। आइए क्वेश्चन नंबर 17, मैंने ये डायग्राम बना लिया है, नहीं फिर ये 15 मिनट ले लेता और आपका समय खराब होता। ठीक है, देखिए मैं आपके लिए कितना सोचता हूं। यहां ये इक्वेशन दे रखी है, एक तो मैक्स जेड दे रखा है इसने five x plus seven y, और इक्वेशन दे रखी है उसने x minus y equal to one, दूसरी two x plus y equal to two, तीसरी x plus two y equal to four. सबसे पहले इनके हम पॉइंट निकाल लेते हैं। मान लीजिए इस इक्वेशन को मैं सॉल्व करता हूं तो ए के पॉइंट, अगर y की जगह जीरो रखूं तो x का मान वन, तो वन और जीरो। अगर मैं x की वैल्यू जीरो रखता हूं तो y की वैल्यू माइनस वन, तो जीरो कॉमा माइनस वन। इस पे आ जाइए, यहां y की वैल्यू जीरो रखता हूं तो x की वैल्यू वन, वन कॉमा जीरो। अगर x की वैल्यू जीरो रखता हूं तो y की वैल्यू टू। इस पर आइए, y की वैल्यू जीरो रखता हूं तो यहां फोर कॉमा जीरो, अगर x की वैल्यू जीरो रखता हूं तो इससे कट गई, ये टू आ गई। यहां मैंने दो लाइन खींच ली, y axis और x axis. इसमें मैक्सिमम फोर और मिनिमम माइनस वन है, तो मैंने यहां ओरिजिन मानकर ये ओरिजिन, इसको चार पॉइंट ले लिए, एक दो तीन चार, और नेगेटिव में दो ले लिए थे मैंने बस, और इधर को केवल एक पॉइंट, इधर जरूरत ही नहीं थी क्योंकि x की वैल्यू कोई माइनस में थी नहीं। आइए मैंने ये पहली लाइन बनाई है L one, one comma zero, देखो यहां बन रहे हैं x की वैल्यू वन, y की zero, zero comma minus one यहां बन रहे हैं। तब मैंने एक लाइन ये ड्रॉ कर दी जिसका नाम दे दिया एल वन। बी वाली वन कॉमा जीरो यही बन रहे हैं, जीरो कॉमा टू ये यहां बन रहे हैं, तो दूसरी लाइन मैंने ये ड्रॉ कर दी एल टू। तीसरी फोर कॉमा जीरो यहां पॉइंट बन रहा है, जीरो कॉमा टू यहां पॉइंट, ये तीसरी लाइन ड्रॉ कर दी। यहां तक शायद कोई परेशानी नहीं हुई होगी। हमारे पास ए के जो पॉइंट मिले ये मिले वन जीरो, ये मैंने बी नाम दे दिया, ये ए दे दिया था, ये वन कॉमा जीरो है, टू कॉमा वन। सी के पॉइंट ले लीजिए आप जो यहां इंटरसेक्ट कर रहे हैं जीरो कॉमा टू, और यहां डी इसकी जरूरत नहीं है, इनसे ही हमारा मैक्सिमम वैल्यू निकल आती है। हमारे पास ये यहां इस पॉइंट से और इस पॉइंट पर ये कट किया है, तो देख लीजिए यहां पॉइंट मैंने कितना शानदार बना है। यहां y की वैल्यू वन हो रही है और x की वैल्यू दो, टू कॉमा वन, ये पॉइंट मैंने निकाले हैं। कहने का मतलब ये जो लाइन है इन पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है। ये जो सॉल्यूशन बना आपका इसे बोलते हैं फिजिबल सॉल्यूशन। लेकिन यहां तो ये वैल्यू पूछ रहा है, कौन सी वैल्यू सही होगी। तो चलिए मैक्स जेड कहां, ये रख दीजिए यहां मैक्स जेड कितना है five x plus seven y. अगर ए पॉइंट पर निकालते हैं, ए पर कितना आया है हमारा वन जीरो, तो मैक्सिमम वैल्यू फाइव आती है। बी पर निकालते हैं टू कॉमा वन, तो यहां पांच दूनी दस और दो सत्रह आता है। सी पे निकालते हैं जीरो कॉमा टू, तो यहां जीरो और सात दूनी चौदह। इसका मतलब दिस इज मैक्सिमम वैल्यू. जब यहां ये मैक्सिमाइज है तो इसका मतलब x equal to y equal one आएगा। समझ रहे हैं बेटे, सिर्फ तुम्हारे खातिर कर रहा हूं मैं ये, और नहीं ये ऑब्जेक्टिव और भी किसी ने MultipleChoiceQuestion बताए होंगे तो ये क्वेश्चन कोई नहीं बताएगा, लेकिन मैं तुम्हारी वजह से मेहनत कर रहा हूं कि आप अच्छे नंबर ले आए। काफी बच्चों की डिमांड थी कि इसके एमसीक्यू नहीं आ रहे, तो प्लीज चैनल की मेंबरशिप जरूर ले लें और सारे क्वेश्चन आप कवर कर लें। तो इसका मतलब x equal to y equal one, ये this is the right answer. अब वो इसको न पूछकर केवल पूछ लेता मैक्स जेड की वैल्यू क्या होगी, ऐसे मैक्स जेड की वैल्यू कौन सी, फाइव सेवनटीन फोर्टीन कौन सा सही है, तब ये सही है। इसके लिए भी मैंने अलग से एक क्वेश्चन और दिया है आपको, देखिए। Then the solution of LPP is, ये सही है, ये सही है, ये सही है या नन। इफ, जबकि उल्टा कर दिया है, एन एलपीपी मैक्सिमम जेड ये दे रखा है, इक्वेशन ये दे रखी है, आपको इसी तरीका से सॉल्व करके देखना है। तो जो इसमें मैक्सिमम, ये तो दूसरा क्वेश्चन था यहां से, जब इसमें जो मैक्सिमम जेड आएगा तो इसका B is the right answer आएगा, दस वैल्यू इसकी सही होगी। इनमें से ये पंद्रह ग्यारह रॉन्ग है, तो कौन सा आंसर सही है? बी। एक और एक दो क्वेश्चन करा दिए, दो क्वेश्चन आपको वैल्यूएशन के करा दिए, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी और अपने फ्रेंडों के साथ आप जरूर शेयर करेंगे। अगर ये मेंबर्स में पांच लोगों ने भी देख लिया, तीन लोगों ने भी देख ली मेंबर्स में, तो मैं अगली वीडियो जरूर लेके आऊंगा। और मेंबर्स में एक या दो लोगों ने देखी तो शायद फिर किसी और सेमेस्टर की वीडियो आएगी। इसलिए प्लीज अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करें मेंबर्स के लिए। स्क्रीनशॉट ले लीजिए।